Hi welcome to my channel. इस वीडियो में हम समझेंगे conversion of a decimal number to the form P by Q. तो इस वीडियो में आप सारे तरह के Decimal नंबर्स को p बाई q के फॉर्म में चेंज करने का, कन्वर्ट करने का जो तरीका है वो समझ जाएंगे आप। ओके, तो इसमें जब हम Decimal नंबर को हम जब चेंज करते हैं इस फॉर्म में, p बाई q के फॉर्म में, तो हमारे Decimal नंबर्स दो तरीके के हो सकते हैं जिनको हम p बाई q के फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। और पहला जो फॉर्म है वो होता है ये, पार्ट वन में मैं यहाँ पर डिस्कस करूँगा इसके बारे में। तो ये यहाँ पर है conversion of a terminating decimal number to the form P by Q. मतलब कि पहले जो Decimal नंबर्स होते हैं वो जो टर्मिनेट हो जाते हैं उनका हम पढ़ेंगे यहाँ पर। जैसे ये नंबर्स क्या हैं, ये terminating डेसिमल्स हैं और इनको हम rational number P by Q के फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे ये समझेंगे पहले। उसके बाद इसके आगे जाएंगे और कन्वर्जन ऑफ और Recurring Decimal number हम समझेंगे कि कैसे करते हैं। Recurring Decimal रहेगा तब, मतलब कि कोई डिजिट जो है रिपीट कर रही है तब, यहाँ पर जैसे 0.1 बार है, यहाँ पर 0.2 बार है, 0.3 बार है, इन सभी को कैसे करेंगे हम कन्वर्ट p बाई q के फॉर्म में। उसके बाद हम इसी में देखिए यहाँ पर मैं लिखा हूँ प्योर Recurring Decimal, मतलब कि जब Recurring Decimal रहेगा तो दो तरीके के हो सकते हैं Recurring डेसिमल्स। रिकरिंग मतलब क्या होता है, रिपीटिंग होता है, ठीक है। तो Recurring Decimal नंबर्स दो तरीके हो सकते हैं। पहला प्योर Recurring Decimal, इसका मतलब क्या होता है, प्योर का मतलब क्या हो गया कि Decimal के राइट साइड में जितने भी digits होंगे वो वही सारे के सारे जो है रिपीट कर रहे हैं, सारे के सारे क्या कर रहे हैं, रिकर कर रहे हैं। तो हम कहेंगे कि ये प्योर Decimal नंबर है, प्योर Recurring Decimal है। जैसे यहाँ पर देखिए जीरो पॉइंट, देखिए जीरो पॉइंट पॉइंट के बाद जितने भी यहाँ पर digits हैं फाइव एट फाइव, ये तीनों के तीनों जो रिपीट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए थ्री है Decimal के बाद थ्री रिपीट कर रहा है। यहाँ पर देखिए ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर थ्री है तो फोर थ्री Decimal के बाद है तो फोर थ्री रिपीट कर रहा है। तो इन सभी को बोलते हैं प्योर Recurring Decimal. तो हम इसको समझेंगे पार्ट टू में, और पार्ट टू का ही दूसरा पार्ट है जिसको बोलते हैं यहाँ पर मिक्स्ड Recurring डेसिमल्स। मिक्स्ड मतलब क्या होता है कि Decimal के राइट साइड में कुछ digits रिपीट करेंगे और कुछ, कुछ जो digits हैं वो रिपीट नहीं करेंगे। ओके, जैसे यहाँ पर देखिए zero point three two बार, मतलब कि यहाँ पर थ्री रिपीट नहीं कर रहा, टू केवल रिपीट कर रहा है। यहाँ पर देखिए zero point one two three बार। आपको समझ में आ गया होगा कि मिक्स्ड Recurring Decimal क्या होता है। मतलब कि Decimal के राइट साइड में जितने भी digits आ रहे हैं उनमें से सारे के सारे रिपीट नहीं करेंगे तो बोलेंगे हम लोग मिक्स्ड Recurring डेसिमल्स। और जिसमें रिपीट करेंगे सारे के सारे डेसिमल्स, Decimal के बाद आने वाले digits, तो उनको बोलेंगे प्योर Recurring Decimal. तो इन सबका हम कन्वर्जन समझेंगे वन बाई वन, और साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि शॉर्टकट मेथड क्या है, मतलब कि इन सभी को कन्वर्ट करने का शॉर्टकट मेथड, सबसे शॉर्ट जो तरीका है। चलिए अभी स्टार्ट करते हैं पहले इनका, means conversion of a terminating decimal number to the form P by Q. तो पहले पहले स्टार्ट करते हैं फर्स्ट यहाँ पर हमारे पास फर्स्ट है zero point one five. Zero point one five का हमें कन्वर्ट करना है क्या, पी बाई क्यू के फॉर्म में, ठीक है, पी बाई क्यू के फॉर्म में। तो इसमें क्या करना होता है कि बस देखना होता है कि डेसिमल के राइट साइड में, डेसिमल के राइट साइड में कितने डिजिट्स हैं। जितने डिजिट्स होते हैं उतने जीरोज वाले नंबर से मल्टीप्लाई कर देते हैं ऊपर और नीचे। मतलब जीरो पॉइंट वन फाइव में दो डिजिट्स हैं डेसिमल के राइट साइड में, तो क्या करेंगे जीरो पॉइंट वन फाइव में मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से न्यूमरेटर में और नीचे डिवाइड भी कर देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, देखिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने के बाद क्या होगा, डेसिमल आ जाएगा राइट साइड में, मतलब कि ये कन्वर्ट हो जाएगा फिफ्टीन अपान हंड्रेड में। अब इसको जो है हम स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेंगे। स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब क्या होता है कि जब इसको इसमें से कॉमन फैक्टर्स हम कैंसिल आउट कर देते हैं तो जो मिलता है फॉर्म उसी को बोलते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म। तो इसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज कर देंगे। तो फाइव से कटा लीजिए, फाइव से जो फिफ्टीन, फाइव टू जो टेन, ट्वेंटी, मतलब थ्री अपान ट्वेंटी होगा। इसका मतलब कि जो पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंटेशन होगा जीरो पॉइंट वन फाइव का, वो होगा थ्री अपान ट्वेंटी। सिमिलरली जो है आप इन सभी का कर सकते हैं। तो मैं इसमें से एक दो और कर देता हूँ, जैसे कि मैं कर लेते हैं हम लोग एट पॉइंट, ये लास्ट वाला कर लेते हैं, और लास्ट में यहाँ पर आप जानते हैं करना है इसे बहुत सिंपल है ये, तो हम फिफ्थ वाला कर लेते हैं, ठीक है, eight point zero zero two five. अब देखिए यहाँ पर भी बस देखेंगे कि डेसिमल के बाद कितने डिजिट्स हैं। देखिए one two three four, four digits हैं। इसका मतलब कि आपको इसमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा eight point zero zero two five में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा न्यूमरेटर में टेन थाउजेंड से, मतलब कि फोर जीरोज वाले नंबर से, और डिवाइड भी करना पड़ेगा उसी नंबर से। तब ये बन जाएगा कितना, ये जो डेसिमल है वो बिल्कुल ही हट जाएगा इसमें से, और ये हो जाएगा एट्टी थाउजेंड ट्वेंटी फाइव अपान ये टेन थाउजेंड। ओके, अब यहाँ पर हम कैंसिल आउट करेंगे कुछ, यहाँ पर कुछ डिजिट्स कैंसिल आउट होंगे, मतलब कुछ कॉमन फैक्टर होगा। तो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव से ले जाते हैं एक ही बार डायरेक्ट, तो ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड होता है, फोर हंड्रेड हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव, फिफ्टी हो गया, एंड ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी हो गया, एंड, uh, उसके बाद टू मिल जाएगा नहीं पाएगा, ट्वेंटी फाइव मिल जाना पड़ेगा, तो जीरो बढ़ा करके ले जाएंगे वन टाइम्स में, मतलब कि three thousand two hundred one आ गया। अब यहाँ से कुछ कैंसिल आउट नहीं हो सकता, तो यही हो जाएगा आपका rational form, means three thousand two hundred one upon four hundred. Okay, तो अब इसके बाद हम अब डिस्कस करेंगे next means pure recurring decimals को कैसे कन्वर्ट करेंगे पी बाई क्यू के फॉर्म में। ओके, तो अब समझते हैं conversion of recurring decimal number to the form P by Q. तो वन बाई वन हम सॉल्व करेंगे यहाँ पर, और सबका जैसे जैसे सॉल्व करेंगे वैसे वैसे हम शॉर्टकट मेथड भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट हमारा दिया हुआ है जीरो पॉइंट वन बार। तो सबसे पहले जो भी दिया रहेगा उसको पहले हम सपोज कर लेंगे, ठीक है, लेट कर लेंगे, let x is equal to zero point one bar, ठीक है, ऐसे मान लेंगे। उसके बाद इसको हम लिख लेंगे थोड़ा सा एक्सपेंड करके, मतलब it implies x equal to लिख लेंगे जीरो पॉइंट, ये जो वन बार है तो वन बार बता रहा है कि वन को हम इनफाइनाइट टाइम्स रिपीट कर सकते हैं, तो हम इसको तीन बार लिख लेते हैं। उसके बाद लिख देते हैं डॉट डॉट डॉट, तो ये बता रहा है डॉट डॉट की मतलब वन को कई बार लिख, लिख सकते हैं, मतलब इनफाइनाइट टाइम्स। अब यहाँ पर देखिए तरीका ये है कि जितना, अब देखिए ना डेसिमल के राइट साइड में कितने ब्लॉक ऑफ डिजिट्स जो है रिपीट कर रहे हैं, तो यहाँ पर एक ही डिजिट जो है रिपीट कर रहा है, तो जब एक डिजिट रिपीट करेगा तो हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे बोथ साइड्स में, और जब टू डिजिट्स रिपीट करेंगे तो हम करेंगे टेन से मल्टीप्लाई, और जब थ्री डिजिट्स रिपीट करेंगे तो क्या करेंगे बोथ साइड्स में हंड्रेड से, मतलब जितने डिजिट्स रिपीट करेंगे ना उतने ही जीरोज बढ़ा करके वन के आगे जो नंबर मिलेगा उससे मल्टीप्लाई करेंगे बोथ साइड्स में। तो यहाँ पर केवल एक ही डिजिट है, वन है, वन बार किया गया है, तो इसका मतलब कि इसमें बोथ साइड्स में केवल हम मल्टीप्लाई करेंगे टेन से। तो यहाँ लिख लेते हैं multiplying by, multiplying by ten on both sides, on both sides we get, क्या मिलेगा हमें, देखिए टेन से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर तो मिलेगा हमें टेन एक्स इक्वल टू, यहाँ पे टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक ये जो डेसिमल है ना एक प्लेस राइट साइड में चला जाएगा, है कि नहीं, तो मिल जाएगा आपको one point one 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 dot dot dot. तो देखिए एक प्लेस राइट में जाएगा तो आप सोच रहे होंगे कि दो यहाँ पर वन है तो यहाँ पर तीन वन क्यों मैं लिख दिया, तो इसलिए मैं लिखा क्योंकि वन तो इनफाइनाइट टाइम से रिपीट हो रहा है ना, तो उसमें से कितने भी आप रख सकते हैं यहाँ पर, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जब भी रिपीट की बात होगी ना तो एकदम सेम नंबर में आप चाहे जितना मन करे उतना रिपीट कर सकते हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पर ये पहला जो ये जो है इसको मान लेंगे फर्स्ट इक्वेशन और इसको मान लेंगे सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। ये जो दो इक्वेशन मिलेंगे, अब हम क्या करते हैं कि सेकेंड में से फर्स्ट को सेपरेट कर देते हैं। तो यहाँ लिख लेते हैं subtracting, subtracting first from equation second we get, क्या मिलेगा हमें, देखिए टेन एक्स, तो हम क्या करते हैं ना कि पहले सेकेंड वाले को और पहले लिख लेते हैं, यहाँ पर सेपरेट करना होगा तो पहले इसको हम लिख लेंगे ऐसे ten x equal to one point one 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 dot dot dot, उसके बाद से इसको भी लिख लेंगे उसके नीचे, तो एक्स इक्वल टू यहाँ देखिए जीरो पॉइंट, तो डेसिमल को डेसिमल के नीचे रखते हैं हमेशा, तो जीरो पॉइंट फिर one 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 dot dot dot. अब इधर सेपरेट करना है तो साइन चेंज कर देंगे, यहाँ माइनस हो जाएगा और यहाँ भी माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पर सेपरेट करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए इधर तो इधर सारे क्या हैं वन वन वाले हैं, तो इसमें कुछ नहीं करना है, डॉट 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 उतार दीजिए ऐसे ही, और वन में से वन माइनस करेंगे तो जीरो आएगा, ठीक है, और वन में से वन माइनस करेंगे यहाँ पर तो जीरो आएगा, और वन में से वन माइनस करेंगे यहाँ पर जीरो आएगा, पॉइंट यहाँ पे वन में से जीरो माइनस करेंगे तो वन ही आएगा, इज इक्वल टू यहाँ देखिए टेन एक्स में से यदि आप एक्स माइनस करेंगे तो नाइन एक्स मिलेगा, ठीक है। इसका मतलब मिल गया nine x equal to one point zero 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 dot dot dot, मतलब जीरो जीरो आएगा इन्फिनाइट तक। तो अब यहाँ पर इट इम्प्लाइज, अब यहाँ पर एक्स की वैल्यू आप निकाल सकते हैं, एक्स बराबर लिखेंगे तो देखिए नाइन से डिवाइड करना पड़ेगा, इधर से ट्रांसपोज कर देंगे नाइन को, तो यहाँ पर हो जाएगा वन अपान नाइन, क्योंकि वन के देखिए वन के आगे डेसिमल के बाद जो है जीरो जीरो रहता है तो इसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, इसीलिए हम जीरो जीरो को हटा देंगे, तो वन अपान नाइन लिख देंगे केवल। तो एक्स बराबर हो गया वन अपान नाइन, और एक्स क्या माना था हमने, यही तो माना था, और इसी नंबर को हमने लिख दिया वन अपान नाइन के फॉर्म में, तो इसका मतलब कि हमने यहाँ पर कन्वर्जन कर लिया है पी बाई क्यू के फॉर्म में, तो hence this is your answer. अब यहाँ पर समझ लेते हैं कि शॉर्टकट तरीका क्या है। देखिए शॉर्टकट तरीका ये है कि जो भी नंबर दिया रहेगा, ये जैसे नंबर दिया है जीरो पॉइंट वन बार, तो यहाँ पर क्या करते हैं डेसिमल को हटा करके, केवल डेसिमल को छोड़ करके नंबर लिख लेते हैं यहाँ पर, तो क्या मिलेगा, वन मिलेगा, ठीक है। डेसिमल को हटा छोड़ करके क्या करेंगे, नंबर लिख लेंगे, वन हो गया, और वन क्या आ गया, नंबर न्यूमरेटर आ गया उस फ्रैक्शन का। तो यहाँ पर देखिए वन आ ही रहा है यहाँ पर, होल अपान जितना रिपीट कर रहा होगा, जितने नंबर ऑफ डिजिट्स रिपीट कर रहे होंगे उतने हम नाइन यहाँ पर ले लेंगे नीचे। तो यहाँ पर एक ही न, एक ही डिजिट जो है रिपीट कर रहा है, केवल यहाँ पर नाइन लिख लीजिए, तो हो गया आपका, मतलब जीरो पॉइंट वन का रिप्रेजेंटेशन हो गया वन अपान नाइन, यहाँ भी आ गया वन अपान नाइन। मतलब कहने का मतलब ये है कि हम लोग जैसे जैसे डिस्कस करेंगे सबको बताएंगे हम, ठीक है। तो पहले हम यहाँ पर ले लेते हैं सेकेंड, सेकेंड आप सॉल्व करते हैं। तो इसको नोट करना होगा तो आपको वीडियो पॉज करके नोट करना होगा। तो अब चलिए सेकेंड करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर अब पहले सपोज कर लेंगे let x equal to zero point two bar, तो इसी बात को हम ऐसे लिख लेंगे x equal to zero point two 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 dot dot dot, तो इसी को मान लेंगे हम फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टू जो है एक ही डिजिट है रिपीट कर रहा है, तो यहाँ बोथ साइड्स में मल्टीप्लाई करेंगे केवल टेन से। तो अब यहाँ पर मैं लिख नहीं रहा हूँ, ठीक है, डायरेक्टली मैं यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ मैं, तो आप खुद लिख लीजिएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा टेन एक्स इक्वल टू मिल जाएगा टू पॉइंट टू टू टू। देखिए ये मैंने बताया ना यहाँ पर कि डेसिमल जो है एक पोजीशन राइट में जाएगा, लेकिन यहाँ पे टू टू जो है थ्री टाइम्स मैं लिखा हूँ क्योंकि टू को हम इनफाइनाइट टाइम्स रिपीट कर सकते हैं, इसलिए हम तीन बार ले लेते हैं यहाँ पर, क्या प्रॉब्लम है, है ना। <laughs> ओके, तो यहाँ पे हो जाएगा सेकेंड इक्वेशन, इसको दे देंगे सेकेंड इक्वेशन। अब ये करते हैं कि फर्स्ट को सेकेंड में से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या होगा, यहीं पर डायरेक्ट आप सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ लिख सकते हैं कि on subtracting, on subtracting first equation from second we get, हमें क्या मिलेगा, देखिए ten x is equal to हमारा है two point two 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 dot dot dot, ठीक है। इसमें से माइनस करना है हमें x is equal to zero point two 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 dot dot dot. अब यदि माइनस करेंगे तो क्या टेन एक्स में से एक्स माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, नाइन एक्स मिलेगा, इक्वल टू यहाँ माइनस करिए, देखिए ये तो डॉट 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 इसे उतार देंगे, उसके बाद से टू में से टू जाएगा तो क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, यहाँ पे जीरो मिलेगा, यहाँ भी जीरो मिलेगा, पॉइंट यहाँ देखिए टू में से जीरो माइनस करेंगे मिलेगा आपको टू। तो इसका मतलब कि अब यहाँ पर डायरेक्टली आप कर सकते हैं कि एक्स इक्वल टू आ जाएगा टू टू, देखिए डेसिमल के आगे जो जितने भी जीरोज हैं वो सारे इनसिग्निफिकेंट हैं, मतलब उनका कोई वैल्यू नहीं है, इसलिए केवल टू लिख देंगे यहाँ पर, टू अपान और नाइन से डिवाइड कर देंगे, ट्रांसपोज कर देंगे नाइन को राइट साइड में, टू अपान नाइन आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर भी हम शॉर्टकट यदि मेथड लगाएंगे तो हमारा कन्वर्जन हो जाएगा इस तरीके से कि जितने ब्लॉक ऑफ इसको पहले numerator में लाने के लिए, numerator में नंबर लाने के लिए क्या करते हैं कि जो भी यहाँ पे नंबर रहेगा डेसिमल हटाकर लिख देते हैं, मतलब टू हो जाएगा, ठीक है। और नीचे denominator में जो है जितने नंबर, जितने ब्लॉक ऑफ डिजिट्स रिपीट कर रहे होते हैं उतने हम नाइन से डिवाइड कर देते हैं, मतलब कि केवल एक ही यहाँ पर नंबर है, डिजिट है, इसलिए क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, केवल नाइन से डिवाइड कर देंगे। तो यह है शॉर्टकट तरीका फाइंड करने का यहाँ पर। तो ठीक यही तरीका हम अपनाएंगे जीरो पॉइंट थ्री में, जीरो पॉइंट फोर में, जीरो पॉइंट फाइव में। तो हम यहाँ पर शॉर्टकट तरीके से समझ सकते हैं कि इसका क्या होगा। हम पहले क्या करते हैं कि थ्री लिख लेते हैं डेसिमल हटा करके, ये हो गया numerator, और डिवाइड कर देते हैं जितने ब्लॉक ऑफ डिजिट रिपीट कर रहे हैं, मतलब कि यहाँ पर थ्री केवल रिपीट कर रहा है तो हम डिवाइड कर देंगे नाइन से। इसका मतलब जब कटेगा ये तो मिल जाएगा वन अपान थ्री, मतलब सिंपलेस्ट फॉर्म में हमेशा हम, हम रिप्रेजेंट करेंगे, ओके। तो वन अपान थ्री आ गया ये, तो जीरो पॉइंट थ्री बार का हो गया वन अपान थ्री। वैसे ही आप इसका कर सकते हैं जीरो पॉइंट फोर बार का, तो इसको करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि फोर हो गया आपका, डेसिमल हटा दीजिए पहले और numerator में आ गया इतना फोर अपान जितने ब्लॉक ऑफ डिजिट रिपीट कर रहे हैं उतने से नाइन ले लीजिए नीचे, तो एक ही नाइन रहेगा क्योंकि एक ही डिजिट जो है रिपीट कर रहा है, तो फोर अपान नाइन हो गया आपका इसका रेशनल फॉर्म में। जीरो पॉइंट फाइव का करना होगा तो क्या करना पड़ेगा, डेसिमल हटा दीजिए, फाइव हो गया अपान, सॉरी इसको थोड़ा सा ओके, तो ये फाइव हो गया numerator में, और denominator में क्या हो जाएगा कि जितने ब्लॉक ऑफ डिजिट रिपीट कर रहे हैं, मतलब कि एक ही रिपीट, रिपीट कर रहा है केवल फाइव, तो अपन नाइन कर देंगे, तो फाइव अपन नाइन हो गया इसका आंसर। तो मतलब कि ये शॉर्टकट मेथड है। और ये जो लॉन्ग कट मेथड है, <laughs> मतलब कि लॉन्ग टर्म वाला मेथड है, वो आप कर लीजिएगा इन सभी के लिए। अब आगे बढ़ते हैं जीरो पॉइंट थ्री फाइव का देखते हैं, ठीक है। तो इसको मैं थोड़ा सा इरेज कर लेता हूँ, ओके।
तो अब यहाँ पर है हमारे पास 0.35 बार। तो अब ये फोर्थ वाले को कैसे करेंगे, 0.35 बार। तो यहाँ पर भी सपोज कर लेंगे पहले let let x equal to zero point three five bar. तो यहाँ पे हमने मान लिया पहले कि x बराबर इतना है, तो यहाँ पर हम पहले इसको रिपीट करके लिख लेंगे, यहाँ पर लिख लेंगे यहाँ थ्री फाइव, फिर थ्री फाइव और एक बार और लिख लीजिए थ्री फाइव, फिर डॉट डॉट डॉट। ओके, तो हमने यहाँ पर थ्री फाइव को तीन बार लिखा है, डॉट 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 कर दिए, एक्सपेंड करके लिखे हम हमने यहाँ पे। अब यहाँ पर देखिए कितने ब्लॉक ऑफ डिजिट रिपीट कर रहे हैं, टू डिजिट्स जो है रिपीट कर रहे हैं। इसका मतलब कि वन हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे बोथ साइड्स में, तो multiplying by both, multiplying by hundred on both sides ऐसे लिखेंगे, फिर मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली कर ले रहा हूँ, तो यहाँ पर मिलेगा आपको hundred x is equal to, यहाँ पर मिल जाएगा थर्टी फाइव। देखिए डेसिमल जो है, ये डेसिमल जो है राइट साइड में चला जाएगा टू प्लेस, क्योंकि हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर रहे हैं बोथ साइड्स में, तो ये मिल जाएगा thirty five point three five three five ऐसे करके। तो एक बार और हम थ्री फाइव लिख देंगे, क्योंकि थ्री फाइव को हम चाहें जितनी बार रिपीट कर सकते हैं। ओके, तो अपने कन्वीनियंस के अनुसार जो है हम डेसिमल के बाद उतने डिजिट्स लेंगे, क्योंकि सेपरेट करना होता है ना हमें, तो सेपरेट करने के लिए जितने यहाँ ऊपर वाले में होगा उतने नीचे भी लेना पड़ेगा। देखिए डेसिमल के बाद हमने तीन बार रिपीट करवाया है, तो यहाँ पर डेसिमल के बाद हमने तीन बार यहाँ भी लेना पड़ेगा, ताकि सेपरेट करने में आसानी हो। अब इसको फर्स्ट वाले ऊपर वाले को मान लेंगे फर्स्ट और दूसरे को मान लेंगे सेकेंड। अब सेपरेट कर देंगे यहाँ पर ऊपर से नीचे, मतलब कि on subtracting, on subtracting first from second we get क्या मिलेगा। देखिए अब यहाँ पर सेपरेट करने के लिए तरीका ये है कि आप एक दूसरे को ऊपर रख दीजिए, जैसे कि हंड्रेड एक्स इक्वल टू हो जाएगा, यहाँ पर लिख लेंगे thirty five point three five three five and three five dot dot dot. अब ऊपर वाले रखेंगे यहाँ पर तो एक्स इज इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा जीरो पॉइंट और यहाँ हो जाएगा three five three five and three five dot dot dot, और नीचे लाइन खींचेंगे और निगेटिव मार्किंग कर देंगे यहाँ पर, क्योंकि हम सेपरेट कर रहे हैं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर डॉट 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 तो वैसे ही उतार देंगे यहाँ पर डॉट डॉट, फाइव में से फाइव जाएगा जीरो हो जाएगा, थ्री में से थ्री जीरो हो जाएगा, जीरो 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 सब जीरो हो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर डेसिमल के बाद फाइव में से जीरो माइनस करेंगे तो डेसिमल के बाद भी फाइव ही आएगा और ये थ्री ही आएगा, क्योंकि थर्टी फाइव में से जीरो माइनस करेंगे तो थर्टी फाइव ही आएगा। इक्वल टू यहाँ पे क्या हो जाएगा, यदि हम हंड्रेड एक्स में से एक्स माइनस करेंगे तो मिलेगा ninety nine x. It implies, अब यहाँ से एक्स बराबर क्या आ जाएगा, देखिए thirty five point, thirty five के पॉइंट के आगे क्या है, जीरो जीरो है, तो बिल्कुल ही इनसिग्निफिकेंट डिजिट्स हैं, तो उनको हटा देंगे। Thirty five upon ninety nine से डिवाइड कर देंगे यहाँ पर, तो मिल जाएगा thirty five upon ninety nine.
तो ये आपका मिल चुका है rational form of zero point three five. अब आप देख लीजिए कि इसमें कुछ कटेगा तो नहीं ना, मतलब कि आपको हमेशा स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना होता है आंसर। तो यहाँ पर कुछ कटेगा नहीं बिल्कुल ही, थर्टी फाइव तो सेवन फाइव सेवन फाइव जो होता है, इसमें तो थ्री है केवल काउंट फैक्टर, नहीं कट पाएगा। तो इसका शॉर्टकट तरीका क्या है, यहाँ पर देखिए आपको क्या मिला। मैंने बताया था जैसे ऊपर वाले में वैसे यहाँ भी करेंगे। Numerator में लाने के लिए, Numerator में नंबर लाने के लिए क्या करते हैं कि थ्री फाइव मतलब डेसिमल हटा देते हैं केवल, और लिख देंगे केवल हम यहाँ पे थ्री फाइव, ठीक है। और नीचे जितने ब्लॉक ऑफ डिजिट, जितने मतलब कि डिजिट्स रिपीट कर रहे हैं उतने नाइन से डिवाइड कर देंगे, मतलब कि नाइन्टी नाइन यहाँ पे डिवाइड करेंगे, दो नाइन रहेंगे यहाँ पर। क्यों? क्योंकि दो डिजिट्स से दो डिजिट, दो डिजिट जो है रिपीट कर रहे हैं, ठीक है। थर्टी फाइव पर नाइन्टी नाइन आ गया। देखिए यहाँ पर डायरेक्टली यहाँ पर थर्टी फाइव पर नाइन्टी नाइन यहाँ भी है। तो आप समझ चुके होंगे कि दो डिजिट रहेंगे तो कैसे करेंगे। वैसे ही आप थ्री डिजिट वाला भी कर लेंगे। जैसे इसको करना होगा तो सिंपल है, शॉर्टकट मेथड तो इसका यही रहेगा कि डेसिमल हटा दीजिए पहले, तो मिलेगा आपको फाइव हंड्रेड एटी फाइव अपान, और जितने जितने डिजिट्स रिपीट कर रहे हैं तो यहाँ पे कर रहे हैं one two three, three digits repeat कर रहे हैं, इसका मतलब कि थ्री नाइन से डिवाइड करना पड़ेगा। और ये भी देखना पड़ेगा काउंट फैक्टर है कि नहीं, तो काउंट फैक्टर देख लीजिए फाइव फाइव टेन हो जाएगा और एट एटीन हो जाएगा, मतलब कि नाइन से कटेगा एक्चुअली, तो नाइन से इसको कैंसिल कर लीजिए, तो नाइन नाइन फाइव जा नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर होता है, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, फोर्टी फाइव हो जाएगा, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव मीन सिक्सटी फाइव हो जाएगा अपान, यहाँ पे हो जाएगा देखिए नाइन से कटाइए, नाइन वन जा नाइन, नाइन वन जा नाइन, नाइन वन जा नाइन, ओके। और अब नहीं कट पाएगा कुछ, तो यही आपका हो गया rational form of zero point five eight five bar, okay. तो अब चलते हैं और इस इन दोनों में से कोई एक आपको बता देते हैं, क्योंकि ये भी एक अलग तरीके से हैं, ओके। तब ये ख़त्म हो जाएगा ये वाला पार्ट, और उसके बाद हम फिर आगे बढ़ेंगे। मैं चाहता हूं कि आप हर तरह के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना जान जाएं बस। तो यहाँ पर देखिए इसमें से एट्थ वाला और नाइन्थ वाला है, इन दोनों से कौन सॉल्व करूँ मैं, तो आप ज़रूर कह रहे होंगे कि ये वाला सॉल्व करें, और बिल्कुल मैं यही सॉल्व करता हूँ, ठीक है। तो आई एक्स यहाँ पर दिया हुआ है twenty three point four three bar. तो देखिए ये भी क्या है, ये भी प्योर रिकरिंग डेसिमल है, क्योंकि डेसिमल के बाद जितने भी डिजिट्स हैं वो सारे सारे डिजिट्स क्या कर रहे हैं, रिपीट कर रहे हैं। तो यहाँ पे डेसिमल के बाद फोर थ्री है तो फोर थ्री रिपीट कर रहा है, बार लगा है दोनों पर, ओके। तो हम यहाँ पर भी बस सिंपली ऐसे कर लेंगे, let x equal to twenty three point four three bar. तो यहाँ पर हम पहले एक्सपेंड करके लिख लेंगे इसको, तो ये हो जाएगा twenty three point four three, फिर से लिख लेंगे फोर थ्री, फिर again four three dot dot dot. तो एक बात ध्यान दीजिएगा यहाँ पर कि जब भी जितने भी डेसिमल के बाद ब्लॉक ऑफ digits रिपीट कर रहे होंगे, जितने भी मतलब digits रिपीट कर रहे होंगे, उतने ही जीरोज वाले नंबर से मल्टीप्लाई करना होगा बोथ साइड्स में। मतलब यही करना ही है बस, और दो इक्वेशन मिल जाएगा, फिर सेपरेट करके हमें सॉल्व कर लेना है। यही तरीका है सभी में सॉल्व करने का, एकदम समझ जाइए, चाहे कोई भी नंबर हो, एनी नंबर। यहाँ तक कि जो पार्ट टू का जो सेकंड पार्ट है, मतलब कि मिक्स्ड रिकरिंग डेसिमल्स जो पढ़ेंगे आगे आगे आएंगे वो, तो उसमें भी ऐसे ही करना है जो यहाँ पे कर रहे हैं हम, ठीक है। तब मेथड सेम है। तो ये ये सेकेंड आपका है, सॉरी फर्स्ट है ये, सॉरी ये फर्स्ट है आपका। अब यहाँ पर यदि आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिल जाएगा आपको, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना यहाँ पर, क्योंकि दो दो डिजिट जो है रिपीट कर रहे हैं, तो यहाँ पे मिल जाएगा आपको हंड्रेड एक्स इक्वल टू मिल जाएगा ट्वेंटी थ्री और फोर थ्री आ जाएगा यहाँ पर, पॉइंट डेसिमल के बाद क्या होगा, four three four three four three आएगा फिर से, यहाँ आ जाएगा four three four three and four three dot dot dot. Okay, अब क्या करेंगे कि इसको मान लेंगे सेकेंड, ये आपका है सेकेंड इक्वेशन। अब सेपरेट कर देंगे फर्स्ट को सेकेंड से, बस यही तो करना है सब में। तो ऑन सब्ट्रैक्टिंग लिख देंगे आप यहाँ पर, on subtracting second sorry first from second we get क्या मिलेगा। देखिए पहले हम लिख लेंगे इसको, यदि कोई भी गलती ना हो तो हमें क्या करना चाहिए, एक दूसरे के ऊपर लिख देना चाहिए, फिर सॉल्व करना चाहिए, तब कोई भी मिस्टेक नहीं होगा। तो हमने लिख दिया यहाँ पर 43, फिर वही होगा 43 डॉट डॉट डॉट। अब ऊपर वाला इक्वेशन लिख लेंगे यहाँ पर, तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा, यहाँ पर लिख लेंगे 23 पॉइंट, देखिए डेसिमल के नीचे डेसिमल रखेंगे हमेशा, और four three four three four three आ जाएगा यहाँ पर, four three four three and four three dot dot dot. अब यहाँ पर करेंगे सब्ट्रैक्शन इसका, तो माइनस हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ माइनस हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ये ये डॉट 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 तो ऐसे ही रहेगा, और यहाँ पर थ्री में से थ्री हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और यहाँ भी जीरो हो जाएगा, सब जीरो हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ तक। और डेसिमल के बाद यहाँ पर देखिए थ्री थ्री जीरो हो जाएगा यहाँ पर, और फोर में से टू जाएगा तो टू आएगा, और थ्री तो वैसे ही उतार लेंगे हम, और यहाँ पे टू इक्वल टू यहाँ पे आ जाएगा देखिए नाइन्टी नाइन एक्स, क्योंकि हंड्रेड में से एक्स माइनस कर रहे हैं। ओके, तो ये अब हो गया। तो यहाँ पर देखिए डेसिमल के बाद जो आने वाले जीरोज हैं उनको हटा देंगे, बस यही आपका आ गया two thousand three hundred twenty. तो अब यहाँ से हमारा आ गया rational form two three two zero upon ninety nine. अब यहाँ पर देख लेंगे कि कुछ कॉमन फैक्टर कट रहा है क्या, तो यहाँ पर आप यदि ऐड करेंगे तो three two five two seven नहीं कट पाएगा बिल्कुल, तो ये इतना ही हो गया इसका आंसर।
This is the rational form of this number. तो अब यहाँ पर कैसे इसका फास्ट तरीका क्या है, what is the fastest rule. तो इसमें क्या करेंगे, देखिए जो तरीका है वही करना है, मतलब numerator लाने के लिए क्या करना है, डेसिमल को हटा दीजिए। तो numerator लाने के लिए डेसिमल को हटा देंगे 23.43। और एक और बात करनी है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर एक और कॉन्सेप्ट है थोड़ा सा, क्योंकि आपका यहाँ पर डेसिमल के पहले कुछ नंबर भी दे दिया है, तो 23.4, सॉरी यहाँ पर डेसिमल हटा देंगे, तो इसको डेसिमल हटा कर लिख लेंगे पहले, तो 2343, ठीक है। उसके बाद इसमें से माइनस करना होगा जो बार बार यहाँ लगा है ना, बार हट, जितने भी डिजिट्स है ना उसमें से बार वाले डिजिट्स को छोड़ करके जो भी बिना बार वाले जो डिजिट्स हैं, मतलब ये, उसको माइनस कर देंगे इसमें से, मीन्स इसमें से माइनस कर देंगे 23। अब ये आ गया numerator, क्लियर हो गया, समझिए ध्यान से। मतलब कि पहले तो numerator लाने के लिए क्या करेंगे, डेसिमल हटा करके लिख लेंगे उसको, तो 2343 हमने लिख लिया। उसके बाद जितने भी डिजिट्स ऐसे हैं जिन पर बार नहीं लगा है उसको माइनस कर देंगे उसमें से, ठीक है। और डेसिमल के बारे में सोचना भी नहीं है, डेसिमल का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है यहाँ पर, जैसे मैं बता रहा हूँ ठीक वही करना है। मतलब कि पहले बिना डेसिमल के ये नंबर को लिख लीजिए 2343 मैंने लिख लिया, फिर माइनस कर देंगे जो डेसिमल, मतलब कि जो बार को छोड़ करके जितने भी ऐसे डिजिट्स हैं जो बार लगा हुआ है उनको छोड़ करके जो बचने, जो बने, जो मतलब बचे हुए जो डिजिट्स हैं उसको माइनस कर देंगे इस नंबर में से, तो ये आ गया numerator आपका। और denominator लाने के लिए क्या करेंगे, देखेंगे कि डेसिमल के बाद कितने डिजिट्स पर बार लगा हुआ है। तो देखिए डेसिमल के बाद जो है सब पे बार लगा हुआ है, तो बिल्कुल आप जितने पे बार लगा हुआ है उतने उतने नाइन नाइन जो है लिख दीजिए, तो ये आपको मिल गया शॉर्टकट में। यहाँ सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, तो माइनस करिए, देखिए 3 में से 3 जाएगा 0 आ जाएगा, और 4 में से 2 जाएगा 2 आएगा, और 23 को ऐसे उतार लेंगे 2 3 होल अपॉन 99। देखिए हमारा नंबर ये आ गया, बिल्कुल ये वही नंबर है। तो हम समझ चुके हैं conversion of recurring decimal numbers. अब हम समझेंगे, मतलब प्योर का समझ चुके हैं, अब समझेंगे मिक्स्ड रिकरिंग डेसिमल रहेंगे तो कैसे करेंगे। देखिए सब में वैसे ही करना है, सब में सेम तरीके से करना है, लेकिन हम थोड़ा सा आप देख लेंगे एक बार समझ जाएंगे तो बिल्कुल आपको आसानी होगी किसी भी क्वेश्चन सॉल्व करने में। तो इसके बाद अब समझते हैं मिक्स्ड रिकरिंग डेसिमल्स। तो इसमें फर्स्ट स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट 0.32 बार। अब यहाँ पे थोड़ा सा अलग है, अलग है लेकिन कोई बात नहीं है, जो पहला जो प्रोसेस है हम वैसे ही करेंगे एकदम सिंपल तरीके से। क्या करना है, 10 से मल्टीप्लाई करना है, फिर सेपरेट कर लेना है, दैट्स इट. या फिर एक और सिंपल तरीका यहाँ पर है हमारे पास, ठीक है, तो उसको भी अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं इसको एलिटर के फॉर्म में बता दूंगा, तो पहले यहाँ पर सॉल्व करते हैं इसको। तो लेट, जो लेंदी मेथड है मैं वो बता रहा हूँ, ठीक है। तो let x equal to zero point three two bar मान लेंगे पहले एक्स बराबर। अब यहाँ पर एक्स इक्वल टू लिख लेंगे zero point three two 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 dot dot dot, केवल टू को रिपीट करना है। उसके बाद आप क्या करेंगे, केवल एक ही डिजिट जो है रिपीट कर रहा है, देयरफॉर हम मल्टीप्लाई करेंगे बोथ साइड्स में टेन से, ठीक है। हमेशा जो मैं बताते आ रहा हूँ शुरू से एकदम ठीक वैसे यहाँ भी करना है। मिक्स्ड रिकरिंग डेसिमल्स है तो इसमें ऐसा नहीं है कि कुछ अलग तरीके से करेंगे, सेम वही कॉन्सेप्ट लगेगा। तो अब टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे बोथ साइड्स में, तो आप लिख लेंगे यहाँ पर multiplying by ten on both sides we get क्या मिलेगा, टेन एक्स इक्वल टू मिलेगा थ्री पॉइंट और टू टू टू, आपको मिल जाएगा क्या, three point two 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 मिल जाएगा। और एक बार और टू लिख देंगे फिर डॉट डॉट डॉट, ठीक है। अब यहाँ पर हम ले लेंगे फर्स्ट इक्वेशन ये, और ये हो जाएगा सेकेंड इक्वेशन। अब क्या करते हैं नेक्स्ट, हमें क्या करना होता है, सेपरेट करना होता है, तो बस यहाँ पे कर लेंगे सब्ट्रैक्शन। तो on subtracting, on subtracting we get, तो आप जानते हैं कि किसको किस में से सेपरेट करना है, हमेशा फर्स्ट वाले को सेकंड में से सेपरेट करते हैं। तो पहले लिख लेंगे सेकेंड वाला इक्वेशन, तो टेन एक्स इक्वल टू हो जाएगा three point two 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 dot dot dot. अब ऊपर वाले को लिख लेंगे यहाँ पर, तो यह हो जाएगा x equal to zero point, decimal को डेसिमल के नीचे लिखेंगे, और ये हो जाएगा three two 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 dot dot dot, ठीक है, क्लियर है। अब देखिए डेसिमल ये डॉट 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 तो ऐसे उतार देंगे, यहाँ पे टू में से टू जाएगा जीरो आ जाएगा, टू में से टू जाएगा जीरो आ जाएगा, यहाँ पे टू में से टू जाएगा जीरो आएगा, और यहाँ पे देखिए टू में से थ्री नहीं जा पाएगा तो यहाँ से एक कैरी ओवर लेंगे तो ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व में से थ्री जाएगा, ट्वेल्व में से थ्री जाएगा नाइन आ जाएगा यहाँ पर, और डेट डॉट हो जाएगा यहाँ पर टू हो जाएगा, टू पॉइंट नाइन आएगा एक्चुअली यहाँ पर, और यहाँ पे माइनस करेंगे तो मिलेगा आपको नाइन एक्स, ठीक है। अब यहाँ पर आप एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं और आपका आ जाएगा क्या टू पॉइंट नाइन। देखिए नाइन के आगे जो जीरोज हैं बिल्कुल ही इनसिग्निफिकेंट हैं तो उनको छोड़ देंगे, उन जीरोज का कोई मतलब नहीं है, तो टू पॉइंट नाइन अपान नाइन से डिवाइड कर देंगे, इतना आ जाएगा। लेकिन इसको डेसिमल हटाना हटाना हमें है तो ऊपर जो है टेन से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो टू ट्वेंटी नाइन हो जाएगा, और नीचे भी टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन्टी हो जाएगा, ठीक है। मतलब डेसिमल को हटाना है ना तो numerator में denominator में क्या करेंगे, टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ऊपर हो जाएगा ट्वेंटी नाइन और नीचे हो जाएगा नाइन्टी। तो अब ये जो नंबर आ गया यही आ गया पी बाई क्यू के फॉर्म में हमने रिप्रेजेंट कर दिया जीरो पॉइंट थ्री टू बार को। अब हम देखना चाहते हैं कि इसका शॉर्टकट तरीका क्या है, तो यहाँ से समझिए, हमेशा जो है numerator निकालने के लिए पहले डेसिमल छोड़ करके नंबर को लिख लेते हैं, ठीक है। नंबर लिख लिया हमने थर्टी टू। इसके बाद जो बार लगा हुआ है जिस जिस डिजिट पर, उसको छोड़ करके जो बच, जो बचे हुए डिजिट्स का जो नंबर बनेगा, तो टू को छोड़कर क्या मिलेगा, थ्री मिलेगा केवल, तो थ्री को माइनस कर लेते हैं, ठीक है। तो ये आ गया numerator. हमेशा ऐसे करना है, ये याद कर लीजिए। क्या करना है कि जो नंबर है डेसिमल हटा करके लिख लेना है पहले, उसमें से माइनस कर देना है, उन डिजिट से बनने वाले नंबर को जिसपे बार नहीं है। तो यहाँ पे थ्री पे बस बार नहीं है, तो इस यही एक थ्री है बस, यहाँ पर माइनस कर देंगे। उसके बाद हम डिवाइड करेंगे केवल, डिवाइड करेंगे, देखिए यहाँ पर कैसे लिखते हैं हम, यहाँ पे नाइन लिखेंगे क्योंकि टू पे केवल बार है, मतलब एक ही डिजिट पर बार है इसलिए नाइन लिखेंगे। और डेसिमल के राइट साइड में अब यहाँ पर थोड़ा सा अलग तरीके से सोचना है। डेसिमल के राइट साइड में यदि कोई ऐसा भी डिजिट मिल गया जिस पे बार नहीं लगा है तो उसके लिए हम यहाँ पर एक जीरो लगाते हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पे आप लिख सकते हो इस तरीके से, जिस पे, जिस पे बार लगा है उसके ऊपर नाइन लिख दो और जिस पे बार नहीं लगा उस पर जीरो लिख दो। और डेसिमल के लेफ्ट साइड में जो भी डिजिट होंगे उससे कोई मतलब नहीं है denominator निकालने के लिए, ठीक है। denominator निकालने के लिए डेसिमल के लेफ्ट साइड में जो डिजिट्स हैं उनसे कोई मतलब नहीं है। हमें बस देखना है कि डेसिमल के राइट साइड में किस पे बार है, जिस पे बार रहेगा उसके लिए नाइन यूज़ करेंगे, नाइन हो गया, और जिस पे बार नहीं है उसके लिए उतने जीरोज यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर थ्री ही बस है जो कि डेसिमल के बाद है और इस पर बार नहीं लगा तो जीरो लगाएंगे बस। तो हमारा आ गया यहाँ पर, माइनस करेंगे तो मिलेगा ट्वेंटी नाइन अपान ये हो जाएगा नाइन्टी। तो आप समझ चुके हो कैसे करना है इसको। तो हम इसी में से अब कर लेते हैं नेक्स्ट कोई दूसरा, और हम ये कर लेते हैं फोर्थ वाला पार्ट फोर पॉइंट थ्री टू। अच्छा ये फोर पॉइंट थ्री टू तो सेम जैसा लग रहा है, जीरो पॉइंट थ्री टू बार, तो इसको छोड़ देते हैं। हम करते हैं कौन सा करें, ये वाला कर लेते हैं fifteen point fifteen point seven one two bar, ठीक है। तो अब इसको इरेज कर लेते हैं। यदि आपको नोट करना होगा तो बिल्कुल आप वीडियो को पॉज करके नोट कर सकते हैं। तो अब हम सॉल्व करेंगे फिफ्थ वन, और यही आपका लास्ट है इस वीडियो का, तो समझ जाइए कॉन्सेप्ट यहाँ पर। तो पहले हम क्या करते हैं कि जो भी रहता है नंबर उसको मान लेते हैं, let x equal to fifteen point seven one two bar, okay. अब यहाँ पर हमने क्या बताया था कि जितने भी डिजिट्स रिपीट करेंगे उतने ही जीरोज वाले नंबर से मल्टीप्लाई करना होता है बोथ साइड्स में। तो पहले थोड़ा सा इसको एक्सपेंड करके लिख लेते हैं हम। तो ये वन टू हो जाएगा, फिर वन टू, फिर one two, dot dot dot. अब हम क्या करते हैं कि हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे बोथ साइड्स में, तो multiplying by hundred on both sides we get implies मिल जाएगा हमें हंड्रेड एक्स इक्वल टू, यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा डेसिमल टू प्लस राइट से चला जाएगा, मिलेगा आपको fifteen seven one point two one two one two dot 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 ऐसे करके आएगा। हमेशा ध्यान रखिएगा कि one two one two repeat करना है, ठीक है, one two one two one two लिखना है। अब ये बन गया पहला जो है वो तो फर्स्ट इक्वेशन है, सेकेंड वाला आपका है सेकेंड इक्वेशन। तो हमेशा क्या करना होता है, on subtracting first from second, I am subtracting first from second we get क्या मिलेगा, ध्यान दीजिएगा। तो पहले हम यहाँ पर लिख लेते हैं इसको, तो हंड्रेड एक्स इक्वल टू हो जाएगा one five seven one point two one two one two, ठीक है। ये ध्यान रहे one two one two repeat हो रहा है, ठीक है, तो वन टू वन टू लिख देंगे यहाँ पर, ओके ठीक है। तो हमने ये सेकंड लिख दिया और फर्स्ट वाले उसके नीचे लिख देते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स इक्वल टू, यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टीन पॉइंट, देखिए डेसिमल को डेसिमल के नीचे लिखेंगे हमेशा, याद रखिए। यहाँ डॉट डॉट लगाना भूल गया था मैं, यहाँ डॉट हो गया, यहाँ हो गया। अब जो है डेसिमल के नीचे decimal fifteen point seven one seven one seven one two one two dot dot dot, ठीक है। आप यहाँ पर जो है जितने मतलब कि वन टू वन टू उतने ही लेंगे जितना न्यूमरेटर में यहाँ पर आता है, मतलब जितना ऊपर वाले में रहेगा उतने ही नीचे भी लेंगे, वन टू वन टू उतना ही, क्योंकि एक बार रिपीट करेंगे तो फिर यहाँ पर रिपीट करना पड़ेगा। यदि वन टू लिखते हैं तो फिर से वन टू यहाँ लिखना पड़ेगा, तो उतना ही लीजिए। अब यहाँ पे माइनस कर दीजिए, माइनस हो गया यहाँ पर, और यहाँ माइनस कर देंगे, ये आ जाएगा ninety nine x equal to, यहाँ पे माइनस करेंगे तो देखिए यहाँ पर डॉट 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 हो जाएगा, टू में से टू जाएगा जीरो आएगा, वन में से वन जीरो, टू में से टू जीरो, यहाँ से वन में से वन जीरो, यहाँ पे हो गया ट्वेल्व, ट्वेल्व में से हो जाएगा सेवन, तो ये हो जाएगा फाइव, डेसिमल लगाएंगे यहाँ पर, यहाँ पर टेन हो गया, टेन में से फाइव जाएगा फाइव, और यहाँ पे हो गया सेवन, सिक्स हो जाएगा, सिक्स में से वन जाएगा फाइव, उसके बाद यहाँ पे फाइव बचा तो फाइव को फाइव उतार देंगे और वन को वन, ठीक है। तो इतना आ गया। तो डेसिमल के बाद जो ये जीरोज़ हैं उनका कोई मतलब नहीं है, तो इनको हटा देंगे और डायरेक्टली हमें मिल जाएगा x equal to one five five five, यहाँ पे देखिए पॉइंट है, फिर यहाँ पे फाइव है, तो डेसिमल के बाद वाला जो जीरोज़ है इनको हटा देंगे बिल्कुल, इतना अपान ये नाइन्टी नाइन हो जाएगा। अब यहाँ पे डेसिमल को हटाने के लिए क्या करेंगे, टेन से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा वन फाइव फाइव और अगेन एक फाइव रहेगा, होल अपान नाइन नाइन जीरो, ठीक है। तो अब यहाँ देखेंगे कि ये जो नंबर है ऊपर नीचे कुछ कैंसिल आउट हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो देखिए ऊपर ऐड करिए तो फाइव फोर जो ट्वेंटी होता है, तो five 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 add करेंगे ट्वेंटी वन हो जाएगा, मतलब थ्री से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ऊपर जो है थ्री से कैंसिल आउट कर लीजिए, नीचे भी थ्री से कर लीजिए, तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री थ्री जा नाइन जीरो, थ्री फाइव जा फिफ्टीन हो जाएगा यहाँ पे, और थ्री वन जा थ्री मिलेगा आपको टू ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, थ्री फोर जा थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, वन फिफ्टीन हो गया, एंड थ्री फाइव जा फिफ्टीन। तो अब इतना आ गया। अब देखते हैं यहाँ थ्री से कटेगा नहीं, तो फाइव वन हो जाएगा six, six eight fourteen, fourteen and five nineteen हो जाएगा, नहीं कट पाएगा बिल्कुल ही। तो आपका ये अब रिक्वायर्ड Decimal number बन चुका है five one Eight five whole upon three three zero. हमेशा जो है स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने का लिखने का सोचिएगा हमेशा, क्योंकि वही आंसर होगा जो आपको फुल मार्क्स देगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका decimal representation five thousand one hundred eighty five upon three hundred thirty, किसका fifteen point seven one two bar का। अब इसका जो फास्टेस्ट वे है वो क्या है, तो आप एक नीचे लाइन खींच दीजिए और ऊपर जो आएगा वो numerator आएगा और नीचे आएगा वो क्या आएगा, denominator आएगा। तो ध्यान दीजिए कैसे करते हैं, ऊपर पहले नंबर को लिख लेते हैं डेसिमल को हटा करके, मतलब कि विदाउट डेसिमल नंबर को लिख लेंगे। तो fifteen seven one two, sorry fifteen seven one two, इसमें से माइनस कर देंगे, जिस इसमें से माइनस करेंगे उस नंबर से बनने वाले नंबर से जिन पे बार नहीं लगा हुआ है, माने कि उस डिजिट से बनने वाले नंबर। तो यहाँ देखिए ये जो ये जो है मतलब वन फाइव सेवन है, इससे बनने वाला नंबर मतलब वन हंड्रेड फिफ्टी सेवन माइनस कर देंगे क्योंकि इस पर बार नहीं लगा हुआ है। और एक बात ध्यान रखिएगा, डेसिमल से कोई मतलब नहीं है ऊपर लिखने के लिए, ठीक है, डेसिमल को भूल जाइए बिल्कुल। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा कितना, one five seven, one five seven upon one two. देखिए अब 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 यहाँ denominator में लिखने के लिए क्या करना होता है कि देखना होता है कि जित, किस कितने पर बार मतलब कि लगा हुआ है। तो वन पर लगा हुआ है, टू पर लगा हुआ है, तो नाइन नाइन दो रहेंगे, कहने का मतलब। तो नाइन नाइन यहाँ पे दो लिख देंगे। उसके बाद देखेंगे कि डेसिमल के आगे, डेसिमल के राइट साइड में जितने भी ब्लॉक ऑफ डिजिट्स हैं उनमें से किस पर बार नहीं लगा हुआ है, तो सेवन पर बार नहीं लगा हुआ है, केवल एक ही डिजिट है, तो इसका मतलब कि एक जीरो यहाँ बढ़ा देंगे। क्लियर? मतलब जितने पर बार लगा रहेगा उसके लिए नाइन यूज करेंगे, नाइन नाइन, और जिसमें बार नहीं लगा रहेगा डेसिमल के राइट साइड में उसके लिए जीरो यूज करेंगे। तो हमारा ये बन चुका है। अब इसको माइनस कर लेते हैं, देखिए क्या मिलता है। तो यहाँ पर देखिए टू में से माइनस करेंगे सेवन नहीं हो पाएगा, तो ट्वेल्व में से माइनस करेंगे सेवन, तो ट्वेल्व माइनस सेवन क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। यहाँ मिला टेन, टेन में से फाइव जाएगा फाइव, उसके बाद यहाँ सिक्स होगा, सिक्स में से वन जाएगा फाइव, फिर यहाँ फाइव पहले से है ही, फिर यहाँ पे वन लिख देंगे, whole upon nine nine zero. देखिए एकदम सेम वैसे ही आ रहा है यहाँ पर, देखिए वन फाइव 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 यहाँ है कि नहीं, सेम आ रहा है। यहाँ पे जो कैंसिल आउट करेंगे तो एकदम फाइनली आपका जो है वही नंबर आ जाएगा five one eight five whole upon three three zero. तो हमने आपको यहाँ पर सारे तरह के, हर तरह के डेसिमल नंबर्स को रिप्रेजेंट करने का तरीका बता दिया है कि कैसे फॉर्म, इस फॉर्म में पी बाई क्यू के फॉर्म में कैसे लिखेंगे। और मेरे ख्याल से कोई भी डाउट आपको नहीं होगा, किसी तरह का ऐसा नहीं होगा कि इस मतलब कि किसी भी फॉर्म का मैंने छोड़ा नहीं है, मैंने सबको बता दिया है। ओके, और उसका शॉर्टकट जो तरीका है सॉल्व करने का वो भी मैंने बता दिया कि कैसे करते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर शॉर्टकट जो बचे हुए हैं उनको भी बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर है zero point zero point one two three bar, इसका हम शॉर्टकट में करेंगे तो कैसे आएगा, ध्यान दीजिए। पहली बार numerator लिखने के लिए क्या करते हैं कि डेसिमल को छोड़ करके नंबर को लिख लेते हैं पहले वन टू थ्री, उसके बाद इसमें से माइनस कर लेंगे और जिस पे बार लगा हुआ है उसको छोड़ करके जो बने बचा हुआ जो नंबर है उससे हम माइनस कर लेंगे। मतलब बचा हुआ नंबर कौन सा है, वन टू है, जीरो भी है लेकिन जीरो वन टू मतलब वन टू ही तो होगा, इसलिए अब यहाँ पर वन टू से माइनस कर लेंगे और डिवाइड कर देंगे। क्या डिवाइड करेंगे, जितने पर बार लगा रहेगा उसके लिए नाइन यूज करेंगे और डेसिमल के राइट साइड में देखेंगे, बस denominator को सॉल्व करने के लिए डेसिमल के राइट साइड में देखेंगे कि कितने कितने पर बार लगा हुआ है। तो एक पर बार लगा हुआ है तो केवल नाइन एक यूज करेंगे और जितने पर बार नहीं लगा हुआ है उसके लिए जीरोज यूज़ करेंगे। मतलब वन टू पर बार नहीं लगा डेसिमल के आगे, तो डेसिमल के आगे वन टू बार नहीं लगा तो दो जीरो बढ़ा लेंगे यहाँ पर। तो अब ये बन गया हमारा Rational number. अब यहाँ पर सॉल्व करिए तो यहाँ पे माइनस करेंगे तो थ्री में से टू जाएगा वन आएगा, और वन में से वन जाएगा तो वन ही आएगा, और ये वन होगा, मतलब one hundred eleven upon nine hundred. यहाँ पर थ्री से कैंसिल आउट हो जाएगा बिल्कुल, तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री हंड्रेड हो जाएगा, और ये थ्री से कटेगा तो क्या मिलेगा, थ्री थ्री जा nine, twenty one, three seven जा ट्वेंटी वन, तो थर्टी सेवन अपान इतना आ जाएगा। मतलब इसका Decimal representation होगा thirty seven upon three hundred. Okay, तो कहने का मतलब कि ऐसे करेंगे। अब इसको करना होगा तो कैसे करेंगे, फास्टेस्ट वे क्या है, जो इसका फास्ट रूल है, और जो लेंदी रूल है वो तो आप जानते हैं, ऐसे करके सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर कैसे करेंगे, देखिए फास्ट रूल, तो पहले numerator लिखने के लिए क्या करेंगे, डेसिमल को हटा करके नंबर लिख लेते हैं, तो मिलेगा आपको थ्री फाइव टू ये, और उसमें से माइनस कर लेंगे, जिस पे बार लगा हुआ है उसको छोड़ करके जो नंबर बना हुआ है उसको माइनस कर लेंगे। तो यहाँ पर थ्री फाइव बस है, तो थ्री फाइव को पहले माइनस कर लेंगे, होल अपान। Denominator को लाने के लिए क्या करेंगे कि देखेंगे किस किस पे बार लगा हुआ है, तो डेसिमल के राइट साइड में केवल डिजिट्स को देखेंगे, है ना। ध्यान दीजिए, denominator निकालने के लिए डेसिमल के राइट साइड में जितने भी डिजिट्स हैं केवल उन पर ही फोकस करना है। तो जो डिजिट रिपीट कर रही होगी केवल उसके लिए नाइन यूज करेंगे, और जो डिजिट रिपीट नहीं कर रही होंगी, जैसे यहाँ से लेकर यहाँ तक चार डिजिट्स हैं जो रिपीट नहीं कर रही हैं, तो उसके लिए चार जीरोज यूज करेंगे। सॉरी एक और जीरो रहेगा, तो फोर जीरोज यूज करेंगे, ठीक है। जितने मतलब digits one two three four, four digits हैं जिनमें बार नहीं लगा हुआ था, केवल टू पे लगा हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पर आप। अच्छा रुकिए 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 रुकिए, फाइव टू पे लगा हुआ है, ओ माई गॉड, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया यहाँ पर। अच्छा रुकिए रुकिए, मैं सोच रहा था केवल टू पे लगा हुआ है, तो I am very sorry. इसको थोड़ा सा हम अलग से फिर से करते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर था zero point zero zero three five two, five two पे लगा हुआ है बार, ठीक है। तो I am very sorry for this. Okay, तो यहाँ पर पहले हम क्या करेंगे, numerator लाने के लिए क्या करेंगे, थ्री फाइव टू लिख लेंगे, फिर माइनस करेंगे, जिस पे बार नहीं लगा हुआ उसको माइनस कर देंगे, तो थ्री पर थ्री को माइनस कर देंगे, होल अपान। अब जितने पर जितने पर बार लगा हुआ है डेसिमल के राइट साइड में डिजिट्स का, उतना नाइन लिखेंगे, तो नाइन लिख देंगे यहाँ पर, क्योंकि फाइव टू पे लगा हुआ है बार, नाइन नाइन लिख देंगे। जितने पर जितने डिजिट्स पर बार नहीं लगा हुआ है उतने जीरोज लिखेंगे, तो a one two three, three zeros लिखेंगे, क्योंकि हमारे पास एक जीरो है यहाँ पर, ये है और ये है, इन पर बार नहीं लगा हुआ है, इसलिए तीन जीरोज लिख देंगे यहाँ पर। अब सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, थ्री फिफ्टी टू में से थ्री माइनस करेंगे तो मिलेगा थ्री हंड्रेड फोर्टी नाइन ठीक है, थ्री फोर्टी नाइन अपान ये हो जाएगा नाइन नाइन और ट्रिपल जीरोस। यहाँ पर देखिए कुछ कॉमन फैक्टर है तो कट कैंसिल आउट कर लेंगे यहाँ पर, तो फोर थ्री सेवन हो जाएगा और सेवन सिक्स सिक्सटीन नहीं कट पाएगा कुछ भी, तो बिल्कुल एग्जैक्टली यही हमारा क्या हो गया, नंबर हो गया, रेशनल फॉर्म हो गया किसका, zero point zero zero three five two बार का, मैंने केवल फाइव टू पे बार लगा हुआ है, ठीक है, तो इस पर ध्यान दीजिएगा। तो मैंने लगभग सबको बता दिया और हर तरीके से, तो मेरे ख्याल से आप समझ चुके होंगे कैसे करना है। तो thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए। अभी तक यदि आप देख रहे हैं तो सच में आप ग्रेट हैं मेरे लिए। एंड कोई भी डाउट यदि आपको होगा तो ज़रूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में, एनी डाउट, ओके। वैसे मैंने सब कुछ बता दिया है एक्सप्लेन करके, और सबको ध्यान समझिएगा कि शॉर्टकट रूल क्या है और कैसे हम सॉल्व करते हैं। Okay, bye.